नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeepchauhan और आप देख रहे हैं खबरहाट। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी। सबसे पहले खबरहाट देखने वाले सभी दर्शकों को मेरी तरफ से और खबरहाट की पूरी टीम की तरफ से रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, आज एक्स पर जो सोशल मीडिया हैंडल है एक्स, जिसको पहले ट्विटर कहा जाता था, उसमें ये एक शब्द बड़ा ट्रेंड कर रहा था सुबह से, विनेश आई भाजपा गई। क्या वजह हो सकती है? एक और खबर है जो आज सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल है दो दिन से, खास करके आज ज्यादा हुई, कि सुना है कि जम्मू कश्मीर में एक बहुत पुराने बड़े नेता जो Congress छोड़ गए थे वापस Congress की तरफ आने की सोच रहे हैं, वापस उन्हें Congress में आने की इच्छा हो रही है। अब ये दो खबरें आप अंदाजा लगा चुके हैं कि किस लिए और किस इसमें कही गई हैं, लेकिन इन दो खबरों ने नींद उड़ा दी दरअसल भाजपा की। जी हाँ, BJP की नींद उड़ा दी। दोनों की वजह है, दोनों जो खबरें हैं इनकी वजह से BJP की नींद उड़ना लाजिम है। अब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं किस राज्य से शुरू करूं, तो चलिए सबसे ऊपर का जो राज्य है हमारा, सिर का जो ताज है जम्मू कश्मीर, वहीं से शुरू करते हैं। जम्मू कश्मीर में आप समझ गए मैं किसकी बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं ghulam nabi azad की। आपको मालूम है दो साल पहले ghulam nabi azad ने Congress छोड़कर खूब कुछ कहा था, बड़ी लंबी चौड़ी चिट्ठी लिखकर गए थे गांधी परिवार के खिलाफ खास करके, और फिर उन्होंने गोदी संभाली किसकी, BJP की गोद में जाके बैठ गए और फिर अपनी एक पार्टी बनाई, डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी, बड़ी उम्मीदों से, और BJP ने बड़े चाव से उन्हें अपनी गोद में बिठाया, इस उम्मीद में कि भाई जम्मू में तो हम घुस जाएंगे, कश्मीर में अब ghulam nabi azad के सहारे हम घुस पाएंगे। वक्त बीतता गया, लोकसभा चुनाव आ गए। आलम यह हुआ कि जब लोकसभा चुनाव से पहले rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा कश्मीर पहुंची, जैसे ही जम्मू कश्मीर में एंटर करी तो आधे से ज्यादा आजाद साहब की पार्टी Congress में शामिल हो गई। बाकी जो बची खुची थी, बड़े नेता थे, वो लोकसभा चुनाव के दौरान Congress में शामिल हो गए, और जो कुछ आखिरी क्षण के क्रीम बची थी वो आजकल Congress में शामिल हो रही है। अब सुना है कि जो बचे खुचे दो चार नेता है आज़ाद साहब की पार्टी में, उन्होंने आज़ाद साहब को एक मशवरा दिया है कि अगर आपको राजनीति में बने रहना है, अपनी राजनीति चलानी है, तो क्यों ना वापस Congress की तरफ मुंह मोड़ लिया जाए और हो सकता है गांधी परिवार आपको माफ भी कर दे।
और गांधी परिवार का तो ट्रैक रिकॉर्ड है, गांधी नेहरू परिवार का, कि ये जो अपने पिता के हत्यारों को अगर माफ़ कर सकते हैं तो ghulam nabi azad तो बहुत छोटे हैं उनसे। और सुना है कि गांधी परिवार ने भी कह दिया कि हमें कोई दिक्कत नहीं है।
मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ, मुझे मेरी बात आजाद साहब से नहीं हुई और मुझे नहीं मालूम, लेकिन Congress का दिल बहुत बड़ा है। वो उनका फैसला था जो उन्होंने किया था, वो Congress का फैसला नहीं था। तो अभी मैं यही कहूंगी, Congress का दिल बहुत बड़ा है। जो गए थे वो आना चाह रहे हैं, वो आ भी रहे हैं, उनकी ज्वाइनिंग दिल्ली में हुई है। सो हम हर एक का Congress बड़े दिल से स्वागत करती है, क्योंकि ये लड़ाई जम्मू कश्मीर की जमहूरियत, लोकतंत्र को जीतने की है। और हमारा सिर्फ एक ही मकसद है, 10 साल जम्मू कश्मीर ने अन्याय सहा है, ये लोकतंत्र की जीत है, ये जम्मू कश्मीर के आवाम की जीत है कि चुनावों की घोषणा केंद्र में बैठी तानाशाह सरकार को करनी पड़ी। सामूहिक बलात्कार, हत्या हो रही है, क्या कर रहे हैं देश के प्रधानमंत्री? खोखले भाषण, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। बिल्किस बानो गुजरात की बेटी का सामूहिक बलात्कार हुआ और आपने 11 बलात्कारियों को रिहा कर दिया। आपने प्रज्वल रेवन्ना मास रेपिस्ट के लिए वोट मांगा मोदी जी या नहीं मांगा, और वो हारता है वहां पर। आपने ब्रजभूषण शरण को लिए प्रचार प्रसार करके हमारी बेटी जो ओलंपिक में सिल्वर पदक तक जीत कर आई vinesh phogat के साथ क्या आपने न्याय किया? तो मोदी जी और भाजपा बेटी बचाओ के नारे खोखले हैं। बेटियां पढ़ रही हैं, माँ बाप पढ़ा रहे हैं, लेकिन आप सुरक्षा देने में फेल हो रहे हैं। करने वाली मैं कोई नहीं होती हूँ। जम्मू कश्मीर की आवाम को हम उम्मीदवार देंगे, वो उम्मीदवार को विधायक जिताएंगे, विधायक दल की बैठक होगी, जो विधायक दल की बैठक अपना नेता चुनेगी, दिल्ली का शीर्ष नेतृत्व उसे जनता के मुताबिक आवाम के मुताबिक। 2024 का लोकसभा का चुनाव इंडिया अलायंस के साथ, नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ मिलकर लड़ा। कश्मीर की 3 सीटों में 2 हम जीत पाए हैं। अब विधानसभा में अलायंस होगा नहीं होगा, हमारा शीर्ष नेतृत्व ने स्थानीय नेतृत्व जम्मू कश्मीर से लगातार बैठकें की हैं, संगठन में फेरबदल हुए हैं और अब गठबंधन को लेकर जो भी चर्चा है, जो भी फैसला होगा, आधिकारिक रूप से बड़े नेता शीर्ष नेतृत्व प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आपके सामने रखेंगे।
अब दिक्कत क्या है? अब चलिए आज़ाद साहब वापस आ रहे हैं, इससे BJP को क्या दिक्कत हो रही जो मैंने पहले कहा आपको। BJP ने चुनाव घोषित कर दिया हरियाणा और जम्मू कश्मीर के। चलिए कोर्ट के दबाव में ही सही, लेकिन जम्मू कश्मीर के भी चुनाव घोषित कर दिए। और डीलिमिटेशन के बाद 43 सीट जम्मू रीजन की, 47 सीट कश्मीर रीजन की। BJP सपना पाले बैठी है कि जम्मू की 43 में से कम से कम 30 सीट जीत जाएंगे और कश्मीर में ghulam nabi azad के सहारे शायद ghulam nabi azad और एक दो और जोड़ के 10-12 सीट जोड़ लेंगे, तो इस तरह से हम सरकार बना लेंगे किसी तरह जोड़ तोड़ की। लेकिन जिसके सहारे सबसे बड़ी उम्मीद पाले बैठी थी BJP, ghulam nabi azad, वही अब उनका साथ छोड़ के वापस Congress की तरफ मुड़ रहे हैं।
और ये आपने देखा होगा कि 2024 लोकसभा चुनाव के बाद एक नया ट्रेंड आया है कि लोग Congress ज्वाइन कर रहे हैं। उससे पहले Congress छोड़ने वालों की सूची लंबी होती जा रही थी, लेकिन अब Congress की तरफ आने वालों की सूची जो है ना वो लंबी होती जा रही है। और उसी में ghulam nabi azad नया नाम हो सकता है, हो सकता है अभी हालांकि Congress ने भी कंफर्म नहीं किया, ना ही ghulam nabi azad की पार्टी ने भी अभी इससे मना किया है, लेकिन संभावनाएं जबरदस्त बताई जा रही हैं। अब BJP को इतना बड़ा झटका कश्मीर में लगेगा ये सोचा नहीं था BJP का, वो भी ठीक चुनाव की तारीख घोषित होने के बाद। अब BJP के मंसूबे सारे के सारे जम्मू कश्मीर को लेकर धरे के धरे रह जाएंगे। अब आइए दूसरे राज्य हरियाणा, जो जम्मू कश्मीर के बाद पंजाब और पंजाब के बाद हरियाणा आता है, वहां आइए। अब हरियाणा में 10 साल से BJP की सरकार है। मालूम तो है कि सरकार जा रही है, लेकिन फिर भी BJP को एक उम्मीद है कि लोकसभा इलेक्शन में भी चलिए 5 सीट तो मिली गई, 10 में से 5 गंवाई उन्होंने। और Jat versus non Jat politics पे चलती आई 10 साल से BJP, इस बार भी उम्मीद कर रही है कि इसी पॉलिटिक्स पे शायद कुछ बन जाए। और उम्मीद थी कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो नॉन जाट जो है वो एसोसिएट कर पाएगा जिससे, लेकिन कहा ना कि जो जितने इस 10 साल में मोदी सरकार ने जिनको कहते हैं ना कि गलत कदम उठाए, या जिनको कह सकते हैं कि आप जो उनके विपरीत जाने वाले हैं, वो सब के सब निर्णय हरियाणा से सीधे जुड़ते हैं। हरियाणा में 3 चीजों के लिए कहावत है, जय जवान, जय किसान, जय पहलवान। तीनों मोदी सरकार से नाराज। किसान नाराज मालूम सबको, जवान नाराज मालूम सबको, पहलवान तो खैर पूरे ही नाराज, ये भी सबको मालूम है। बेरोजगारी और उसके तो क्या ही कहने, खैर हरियाणा में नंबर 1 है बेरोजगारी में, जैसे खेलों में नंबर 1 है वैसे बेरोजगारी में भी नंबर 1 है। अब ऊपर से अभी ओलंपिक खेल हो गए, ओलंपिक में जब मेडल हरियाणा के खिलाड़ी लेके आ रहे हैं तो फिर जाहिर सी बात है ये बात उठनी लाजमी थी कि जब खेलो इंडिया का बजट, जब स्पोर्ट्स के लिए बजट दिया जाता है तो गुजरात को 400 से 500 करोड़ का बजट जाता है और हरियाणा के हिस्से में आता है सिर्फ 86 करोड़। और गुजरात ने कितने मेडल दिलाए हैं ये भी सबने गिन लिए। कुल मिला के 2 खिलाड़ी गए थे ओलंपिक्स में, वो भी किस में गए थे किसी को मालूम भी नहीं। हरियाणा को मिलता है सिर्फ 86 करोड़ रुपया। ये सवाल उठा और साथ ही उठा कि भाई हरियाणा की बेटियों के साथ जो किया गया वो किसी से नहीं छुपा है। अब इस चक्कर में कि हरियाणा में किसी भी तरह से ये जो पहलवान बेटियों का पहलवान बेटियों का जो मामला है इसको ठंडा करना है, तो इस चक्कर में BJP ने फोगाट फैमिली में ही दरार डाल दी।
पूर्व गीता, बबीता, महावीर फोगाट वो BJP में अपनी पार्टी में शामिल करा दिए गए और vinesh phogat दूसरी तरफ। और ये हम सबको मालूम है आज की डेट में कि फोगाट फैमिली में अगर स्टार की बात करेंगे कि कौन ज़्यादा बड़ा स्टार है, तो आज की डेट में vinesh phogat ज़्यादा बड़ी स्टार है। अब vinesh phogat जिस दिन भारत लौटी उसी दिन मैंने वीडियो बनाया था और मैंने उसी दिन कहा था कि vinesh phogat के आते ही जो हुजूम उनके साथ जुड़ा है उसने बता दिया कि हरियाणा में क्या होने वाला है। और अब आज ट्रेंड कर रहा है कि विनेश आई भाजपा गई। अब विनेश आई भाजपा गई और vinesh phogat के स्वागत में deepender hooda का होना, Congress सांसद deepender hooda का पहुंचना, BJP की तरफ से किसी का भी ना पहुंचना सीधा सीधा संकेत है। इसमें कोई गणित पढ़ने की जरूरत नहीं है। deepender hooda गए, स्वागत किया और deepender hooda सिर्फ vinesh phogat के साथ नहीं गए, मनु भाकर जीत के आई तो deepender hooda से मिलने गई, अ, अमन सहरावत पहलवान जीते वो deepender hooda से मिले, जितने भी मतलब हॉकी के जो जीत के आए थे सब deepender hooda से मिले। क्यों मिले? कोई तो वजह होगी deepender hooda से मिलने, वरना तो भूपेंद्र हुड्डा से भी मिल सकते थे, कुमारी शैलजा से मिल सकते थे, मनोहर लाल खट्टर से मिल सकते थे, नायब सिंह सैनी से मिल सकते थे मुख्यमंत्री से, लेकिन मिले deepender hooda से। उसकी भी एक वजह है। उसकी वजह यह है कि अभी तक BJP को Congress की तरफ से डबल स्टोर सोर्ड से मारने की कोशिश हरियाणा में की जा रही है। पहला सोर्ड, पूरी उम्मीद है कि vinesh phogat को Congress चुनाव में उतारेगी और ये इसकी भी पूरी संभावना है कि चुनाव में उतार के अगर सरकार Congress की बनती है, vinesh phogat जीतती है, तो आप मान के चलिए खेल मंत्री vinesh phogat होंगी। जैसे BJP ने हॉकी कैप्टन संदीप सिंह को बनाया था हरियाणा में खेल मंत्री, वैसे ही vinesh phogat खेल मंत्री हो सकती हैं। और अगर vinesh phogat खेल मंत्री होगी तो जाहिर सी बात है कि अपने राज्य में तो कम से कम खेल की स्थिति सुधारने की पोजीशन में होंगी वो। खास करके पहलवानों का, महिला पहलवानों के लिए बहुत बड़ा ये जो एक कह सकते हो बूस्ट होगा। पहला तो ये मारने की कोशिश करें, इससे BJP को बहुत बड़ा झटका है कि अगर Congress vinesh phogat को चुनाव में उतार देती है तो इस वक्त vinesh phogat के साथ हरियाणा में Congress के लोग, हरियाणा के लोग, मा-, माफ कीजिएगा Congress के लोग नहीं, हरियाणा में vinesh phogat के लोग, vinesh phogat के साथ लोग इतने दिल से जुड़े हैं, इतनी उनके साथ सिंपैथी जुड़ी है कि आप vinesh phogat कहीं से भी जाती है तो बड़े से बड़े सुपरस्टार के लिए उतनी भीड़ नहीं लगती जितनी vinesh phogat के लिए लगती है।
दिल दिल में उतर चुकी है हरियाणा में vinesh phogat और सबको हरियाणा में ये लगता है कि vinesh phogat के साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर हुई है, कुछ ना कुछ राजनीति जरूर हुई है जो उनसे मेडल छीना गया है। अब ये संदेश हरियाणा के कोने-कोने तक पहुंच चुका है। अब इसको कैश करेगी Congress और Congress कैश करेगी तो जाहिर सी बात है किसका कैश कम होगा, किसके वोट कम होंगे, BJP के। बहुत बड़ा झटका BJP को ये लग रहा है वहां पर। दूसरा, BJP को ये लग रहा था कि मुकाबला अगर Congress और BJP के बीच में सीधा-सीधा है तो वो है भूपेंद्र सिंह हुड्डा और BJP के नायब सिंह सैनी के बीच में, और इसमें उन BJP को उम्मीद जगी कि कुमारी शैलजा भी मुख्यमंत्री की दावेदार है, रणदीप सिंह सुरजेवाला भी मुख्यमंत्री के दावेदार हैं, तो जो आपस की गुटबंदी है Congress की वो बहुत भारी पड़ेगी उन्हें और फायदा BJP को होगा। इधर आम आदमी पार्टी से भी उनको उम्मीद थी कि शायद Congress के साथ जाएगी तो कुछ फायदा होगा, लेकिन आम आदमी पार्टी अलग लड़ रही है तो BJP को ये डर तो है ही कि अर्बन वोट आम आदमी पार्टी उनका काटेगी। जेजेपी और आईएनएलडी और बीएसपी फिलहाल किसी गिनती में दिख नहीं रहे। अब हुआ क्या, Congress एक नया जो है वहां पर फॉर्मूला ईजाद कर रही है या नया एक्सपेरिमेंट हरियाणा में करने की कोशिश कर रही है, जिसके संकेत दे रही है। हरियाणा में Congress क्या करने वाली है, इसके सूत्र जो Congress दफ्तर से निकलते हैं वो बता रहे हैं कि rahul gandhi बहुत ज़बरदस्त तरीके से इच्छुक है और इसमें मल्लिकार्जुन खड़गे की भी हामी है कि मुख्यमंत्री अगर सरकार बनती है तो मुख्यमंत्री अगला जो हरियाणा का होगा उनकी तरफ से वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा नहीं होंगे, बल्कि युवा सांसद deepender hooda होंगे। और deepender hooda को इसका सिग्नल दिया जा चुका है, इसलिए deepender hooda पूरी स्टेट में इस वक्त यात्राएं निकाल रहे हैं। अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री के दावेदार होते तो शायद वो यात्राएं निकालते। यात्राएं निकाल रहे हैं दीपेंद्र सिंह हुड्डा और उनकी यात्राओं में पूरा हुजूम उमड़ रहा है। तो यानी कि हरियाणा को दिखाया जा रहा है कि अब आपको ये नया चेहरा, युवा चेहरा, नई सोच का चेहरा, विदेशों में पढ़ा लिखा, विदेशों में नौकरी करके आया चेहरा, 20 साल से राजनीति कर रहा है, ये आपका नया मुख्यमंत्री होने वाला है। और जाहिर सी बात है, हरियाणा में मुद्दे ही ज़्यादातर युवाओं के हैं। नौकरी का मुद्दा युवाओं के साथ है, पहलवानी का मुद्दा युवाओं के साथ है, किसानी में जो अभी है वो अगली जनरेशन आ चुकी है, वो भी युवाओं के हाथ में है। तो युवाओं के लिए एक युवा चेहरा देने की Congress ने ठान ली है तकरीबन, ये मान के चलिए आप। deepender hooda देने से ये होगा कि जो भूपेंद्र हुड्डा के खिलाफ शैलजा और रणदीप सुरजेवाला खड़े हैं, उन्हें भी शांत करने का एक मौका मिल जाता है कि लीजिए हम deepender hooda को दे रहे हैं, भूपेंद्र हुड्डा को बना ही नहीं रहे। तो एक तीर से Congress कई शिकार कर रही है हरियाणा में और निशाने बिल्कुल सही लग रहे हैं और इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है किसको, BJP को।
भाजपा सरकार ने 10 साल जो हरियाणा को विकास की पटरी से उतारने का काम किया, आज देश में सबसे आगे पहुंचा दिया हरियाणा में। हरियाणा को भाजपा ने बेरोजगारी में, महंगाई में, नशे में, अपराध में और भ्रष्टाचार में। इसीलिए आज प्रदेश की जनता 10 साल के भाजपा कुशासन से अपने आप को ठगा महसूस कर रही है। बदलाव के लिए कांग्रेस पार्टी की तरफ आशा भरी नज़र से प्रदेश की जनता ने अपना मन बनाया है और इसी बात को आगे लेके हम हरियाणा मांगे हिसाब कार्यक्रम के माध्यम से हर एक विधानसभा में ये अभियान चल रहा है। डोर टू डोर कैंपेन भी चल रहा है और हमारा पदयात्रा कार्यक्रम चल रहा है।
अब ये भनक BJP को भी है और ये भनक गोदी मीडिया को भी लग चुकी है। वरना आपने देखा था कि कहीं चुनाव घोषित हो और गोदी मीडिया कोई सर्वे ना करे और BJP को जीतता ना दिखाए, ये कैसे पॉसिबल है? लेकिन गोदी मीडिया में कुछ बहुत बड़े लेवल पे कुछ हरियाणा को लेकर, जम्मू कश्मीर को लेकर कुछ नहीं दिखाया जा रहा। उसकी वजह यह है कि असली सर्वे सोशल मीडिया में आ रहे हैं, इस तरह के देखिए जो आपकी स्क्रीन पे है। सोशल मीडिया पे आप कोई भी सर्वे देख लीजिएगा, जो जेन्युइन सर्वे है वो कांग्रेस को 50 से ऊपर ही दिखा रहा है। मैं खुद आज की डेट में कांग्रेस को 50 से 55 सीट दे रहा हूँ। जो मेरी खबर है, मेरा आंकलन भी 50 से 55 सीट है। यही वजह है कि गोदी मीडिया भी फिलहाल ऐसा लग रहा है कि मान चुका है कि हरियाणा और जम्मू कश्मीर तो BJP के हाथ से गए। इसलिए अब पूरा जोर BJP भी कहाँ लगा रही है? झारखंड और महाराष्ट्र में। अब महाराष्ट्र में दिक्कत यह है कि महाराष्ट्र में अजित पवार अपना कुनबा लेके अलग चले हुए हैं, एकनाथ शिंदे अलग चले हुए हैं और BJP अपना अलग कुनबा समेटने में लगी हुई है। इधर कांग्रेस ने एक जो नई रिजुनेट कांग्रेस हुई है, इसने एक संदेश पूरे देश में देना शुरू कर दिया है। अब आपको मैं दो छोटे से एग्जाम्पल बताता हूं कि कांग्रेस सिर्फ जो पहले की तरह कांग्रेस नहीं रही कि जहां चुनाव है वहीं फोकस करे, कांग्रेस एक साथ कई चीजें कर रही है। आज अभिषेक मनु सिंघवी, जो कांग्रेस के सबसे बड़े कानूनी दिमाग जिसको आज की डेट में कहा जा सकता है, BJP ने एक चाल के जरिए उन्हें हिमाचल से राज्यसभा नहीं पहुंचने दिया, हरवा दिया। लेकिन आज उन्होंने तेलंगाना से फिर अपना नामांकन भर दिया और तेलंगाना से जीत 110% श्योर है, वो पहुंचेंगे राज्यसभा। अब राज्यसभा में अभिषेक मनु सिंघवी के पहुंचने का मतलब आप जानते हैं कि सामने जब जगदीप धनखड़ जी बैठे होंगे तो कानून में आपको मालूम है कौन ज़्यादा तेज़ है या ज़्यादा जिसका कानून की जानकारी है। दूसरा, ये एक स्टेटमेंट है जो एक बड़े ध्यान देने वाली है। Gaurav Gogoi deputy leader of opposition है, लोकसभा में और उभरते हुए बड़े नेता है। और गौरव गोगोई ने एक बयान दिया है। गौरव गोगोई ने कहा है कि अगर पार्टी हाईकमान मुझसे कहेगी और जहां से कहेगी मैं वहां नहीं, उन्होंने कहा कि अगर पार्टी हमान जहां से कहेगी मैं वहां से अगला विधानसभा चुनाव असम में लड़ने के लिए तैयार हूं, और अगर पार्टी कहेगी कि मुझे हिमंत बिस्वा शर्मा के खिलाफ चुनाव लड़ना है तो मैं वहां से भी लड़ूंगा। कहने को तो एक बयान है, सिंपल बयान है, लेकिन इस बयान के पीछे की राजनीति आप समझिए। गौरव गोगोई का असम से लड़ना ठीक है, लेकिन हिमंता बिस्वा शर्मा के खिलाफ भी लड़ने के लिए अभी से हामी भर देना मतलब कि हिमंता बिस्वा शर्मा की रातों की नींद हराम कर देना। आपको याद होगा या अगर नहीं पता तो मैं बताता हूं कि इस बार जहां से जीत के आए हैं गौरव गोगोई लोकसभा में, हिमंता बिस्वा शर्मा ने चैलेंज किया था गौरव गोगोई को कि वहां से लड़के दिखाएं। गौरव गोगोई ने चैलेंज स्वीकार किया और वहां से जीत के आए। जीत के नहीं आए बल्कि साथ में और भी सीटें जीत के आए। अब हिमंता बिस्वा शर्मा को सीधे चैलेंज दे दिया है कि मैं आ रहा हूं तुम्हारे खिलाफ चुनाव लड़ने के लिए। और असम में लोग गौरव गोगोई के अंदर उनके पिता तरुण गोगोई की झलक देख रहे हैं एक मैच्योर पॉलिटिशियन की, और वो पूरे देश ने देखा है जब वो लोकसभा में भी भाषण देते हैं तो उनकी मैच्योरिटी वहीं पर झलक जाती है। हिंदी में कमांड, इंग्लिश में कमांड, आसामी में कमांड, लैंग्वेजेस में भी कमांड है। तो ये हिमंता बिस्वा शर्मा की कल से लेकर नींद उड़ चुकी है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको हिमंता बिस्वा शर्मा अपने विधानसभा क्षेत्र में बहुत ज़्यादा नज़र आने वाले हैं, ये भी तय है। ये अलग बात है गौरव गोगोई चुनाव लड़ें या ना लड़ें उनके खिलाफ, वो अलग बात है, वो, वो वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल एक जिसको कहते हैं ना सुरसुरी तो छोड़ दिया उन्होंने और हिमंता बिस्वा शर्मा की नींद तो उड़ा दी है फिलहाल। तो इसी तरह से rahul gandhi खुद कहाँ जा रहे हैं 24 तारीख को? प्रयागराज। दिन के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि उनके प्रयागराज जाने की वजह से न सिर्फ BJP बल्कि पूरे NDA में, उत्तर प्रदेश में जो NDA है उसमें खलबली मची हुई है, क्योंकि वहां जाके वो जो बातें कहेंगे वो अनुप्रिया पटेल को भी इफेक्ट करती है, वो राजभर को भी इफेक्ट करती है, BJP को भी इफेक्ट करती है, यहाँ तक कि जयंत चौधरी को भी इफेक्ट करती है। अब एक साल कई एक साथ कई मोर्चों पर इसी तरह से Congress लगातार सक्रिय दिख रही है और ये सक्रियता होनी भी चाहिए। अगर पार्टी ने ये सक्रियता पाँच साल पहले शुरू कर दी होती तो शायद आज स्थिति और होती। पश्चिम बंगाल में सक्रिय सुना है BJP Congress सक्रिय होने वाली है। गुजरात में इस वक्त यात्रा चल रही है, गुजरात में भी न्याय यात्रा चल रही है। देश में इधर जिस तरफ देखो आपको Congress खबरों में नजर आ रही है और ये होना चाहिए था कम से कम पांच साल पहले, पर चलिए देर आए दुरुस्त आए, हो तो रहा है। अब इससे होगा क्या? इससे बेशक मैं ये नहीं कहता कि Congress पूरे जो देश है वहाँ पर हर चुनाव जीत जाएगी या BJP हर जगह हार जाएगी, ये बेशक ना हो, लेकिन BJP टोज पे तो रहेगी, एक सत्ता पे चेक तो रहेगा। विपक्ष अगर एक्टिव है, विपक्ष अगर लोगों के बीच उतर रहा है, तो समझ लीजिए कि सरकार को झक मार के अपनी ड्यूटीज करनी पड़ती है। दस साल से विपक्ष लेटा हुआ था, मृत अवस्था में था, इसीलिए ये जो एजेंसीज का दुरुपयोग हो रहा था ना, उसी वजह से हो रहा था, क्योंकि विपक्ष एक तरह से मूर्छित अवस्था में था। विपक्ष जिंदा हुआ इस बार, विपक्ष खड़ा हुआ, तो अब देखिए अभी नैरेटिव विपक्ष सेट कर रहा है और फॉलो सत्ता कर रही है। ये फर्क पड़ता है विपक्ष के एक्टिव होने से। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ यूट्यूब पे सब्सक्राइब कीजिएगा, Facebook पे हमें ज़रूर फॉलो कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना मत भूलिएगा और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट लाइक बटन ज़रूर दिखा दिया कीजिए। कुछ लोग कहते हैं कि हम आपसे कैसे जुड़ सकते हैं, तो आप सुपर थैंक्स के ज़रिए भी हमारी आर्थिक मदद कर सकते हैं, नहीं तो मेंबरशिप में जाके ज्वाइन बटन दबा के हमारे मेंबर भी आप बन सकते हैं। नमस्कार।